नमस्कार, Puspa's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ केले के फूल को काटने का आसान तरीका और सटीक तरीका। देखिए, इसको हम लोग बंगाली में मोचा कहते हैं। देखिए, इसका जो पंखुड़िया है ना, इसको हटाना है और इसके अंदर से जो फूल निकलता है इसको निकाल लेना है। देखिए, यही होता है मोचा। बस इसको ही निकालते जाइए, जब तक ये पंखुड़िया खुले तब तक इसको फूल को निकालते रहना है। और ये सब्जी जो बनता है ना, बहुत फायदेमंद होता है लेडीज़ लोग के लिए, तो रामबाण सब्जी है। देखिए, अब इतना दूर निकल गया और नहीं निकल रहा है, अब इसको साइड में रखूँगी। अब इसको साफ करने का तरीका देखिए, इसके जो भीतर में दो चीज़ है फेंकना पड़ता है। देखिए, ये हार्ड है, इसको पकाने से काट के पकाओगे ना मुंह में लगेगा, तो इसको अच्छा नहीं लगता, इसको फेंक देना है। यही है इसका साफ करने का तरीका। बस इसको अच्छे से साफ कर लीजिए देख के। देखिए, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, नहीं तो ये केले के फूल को आपको हफ्ते में एक बार ज़रूर खाना चाहिए। इसमें बहुत सारा आयरन होता है और लेडीज़ लोग के लिए तो माने इतने फ़ायदेमंद है। डॉक्टर लोग बोलते हैं जो केले का फूल खाइए। देखिए, अब इसको साफ़ कर ली हूँ, अब बारीक चॉपिंग कर लूँगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। एक वीडियो बनाने में बहुत तकलीफ़ होता है, आप लोग ज़रूर एक लाइक कीजिए। देखिए, अब इसको कट कर लूँगी। देखिए, अब जो नीचे का फूल था ना, उसको रख दी थी। अब इसको, अब इसका तो पंखुड़िया नहीं निकल रहा है, इसको अब बारीक चॉपिंग कर लूँगी। ऐसे इसको बारीक चॉपिंग कर लीजिए। और ये केले के फूल को पकाने का तरीका मैं अगली वीडियो में बता दूंगी कैसे बनाते हैं। और एक वीडियो मैं बनाई थी, उसमें केले का पकौड़ा बनाई थी, बड़ा बनाई थी, वो आप लोग ज़रूर देखिए। वो, वो वीडियो भी बहुत अच्छा बना था, केले के फूल का बड़ा। देखिए, अब ऐसे सेम तरीके से मैं इसको कट कर लूँगी। और केले के फूल को जब भी काटे, एक बाटी में पानी लेके, लेके रेडी रखिएगा, वो पानी में एक केले के फूल को डुबो दीजिए। डुबो के आधे घंटे या एक घंटे के लिए इसमें छोड़ दीजिए। इसका जो एक कसिलापन होता है ना, वो निकल जाएगा। अब इसको छान के फिर आप इस्तेमाल कीजिए। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।